दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको दो TpLink router को एक साथ कनेक्ट करके दिखाऊंगा, वो भी Wirelessly. जी हाँ दोस्तों, आप TpLink के राउटर के अलावा कोई दूसरा राउटर भी ईजिली कनेक्ट कर सकते हैं एक दूसरे के साथ। एंड दोस्तों, अपने पुराने राउटर की जो वाईफाई है आप उसकी रेंज को एक्सटेंड कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों, आज का वीडियो शुरू करते हैं और हम देखते हैं कि हम किस तरह से अपने पुराने राउटर की WiFi Range को एक्सटेंड कर सकते हैं। दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं जो राउटर यूज़ करने वाला हूं, मेरे पास दोनों ही राउटर TpLink के हैं और दोनों ही राउटर ए सिक्स वर्जन थ्री हैं। जैसा कि अभी आप देखें, ये वाला मेरा प्राइमरी राउटर है। वेल दोस्तों, अगर आप इस राउटर को देखें तो ये मेरा सेकेंडरी राउटर है। एंड दोस्तों, मैं अपने इस पुराने राउटर की WiFi Range को एक्सटेंड करने वाला हूँ इस वाले न्यू WiFi router से। तो चलिए दोस्तों, अब वीडियो को शुरू करते हैं। सो Hello Guys, मेरा नाम है साजिद सैफ़ी और मेरे चैनल Technical Saifie में मैं आप सभी का तहे दिल से welcome करता हूं। वेल दोस्तों, अगर आप अपने पुराने राउटर की अगर WiFi Range को एक्सटेंड करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको अपने प्राइमरी राउटर यानी कि जो आपका पुराना वाला Wifi router है उसकी सेटिंग्स में किसी तरह का कोई भी चेंजेस नहीं करना है और ना ही आपको उसे बिल्कुल भी छेड़ना है। जैसा कि अभी आप देखें, मेरे केस में यहाँ पर मेरा जो ये पुराना वाला WiFi router है, अभी फिलहाल मैं इसके अंदर कुछ भी चेंजेस नहीं करने वाला हूँ। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, मेरे पुराने WiFi router के अंदर जो इंटरनेट है वो मुझे मिल रहा है, अभी आप इजीली देख भी सकते हैं। एंड दोस्तों, जो भी इंटरनेट की केबल्स वगैरह कनेक्ट की हुई हैं वो मैंने अपने पुराने वाले WiFi router के साथ कनेक्ट की हुई हैं, जैसा कि अभी आप इजीली देख भी सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप अपने पुराने WiFi router की अगर WiFi Range को एक्सटेंड करना चाहते हैं तो दोस्तों इसके लिए सबसे पहले आपको लॉगिन करना होगा अपने नए WiFi router के लॉगिन पेज के अंदर। तो चलिए दोस्तों, हम इसके लिए चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पर और दोस्तों मैं आपको बताता हूं कि आप किस तरह से कुछ सेटिंग्स को चेंज करके अपने पुराने WiFi router की रेंज को एक्सटेंड कर सकते हैं। तो दोस्तों, कंप्यूटर की स्क्रीन पर जाने से पहले सबसे पहले आपको अपने नए वाले WiFi router को ऑन कर लेना है। जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, मैंने अपने न्यू वाले WiFi router को ऑन कर दिया है और इसके अंदर जो पावर है वो आ चुकी है। और दोस्तों, हमारे नए राउटर की जो वाईफाई है 2.4 गीगाहर्ट्ज़ और 5 गीगाहर्ट्ज़ दोनों की ही एलईडी इंडिकेटर ऑन हो चुके हैं। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, मैंने पीछे सिर्फ एक पावर केबल ही यूज की है और इसके अलावा आपको किसी तरह की कोई भी केबल यूज नहीं करनी है अपने पुराने राउटर की WiFi Range को एक्सटेंड करने के लिए। तो चलिए दोस्तों, अब हम चलते हैं कंप्यूटर की स्क्रीन पे। सो फाइनली गाइस, हम अपने कंप्यूटर की स्क्रीन पे आ चुके हैं। वेल दोस्तों, अब आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, तो दोस्तों सबसे पहले आपको अपने कंप्यूटर को अपने नए WiFi router से कनेक्ट करना है। तो चलिए दोस्तों, अभी हम अपने नए WiFi router से अपने कंप्यूटर को कनेक्ट कर लेते हैं। तो वेल दोस्तों, जैसा कि अभी आप देखें, ये Technical Saifie के नाम से जो आपको नेटवर्क देखने को मिल रहे हैं, ये मेरे पुराने WiFi router के नेटवर्क हैं। वेल दोस्तों, जो TpLink के नाम से आपको देखने को मिल रहे हैं, ये मेरे नए WiFi router के नेटवर्क हैं। तो दोस्तों फाइनली मैंने अपने नए WiFi router से अपने पीसी को कनेक्ट कर लिया है। एंड जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें, यहाँ आपको नो इंटरनेट देखने को मिल रहा होगा। वेल दोस्तों, अब चलते हैं हम क्रोम ब्राउजर के अंदर। एंड जैसे दोस्तों आप क्रोम ब्राउजर के अंदर आते हैं तो सबसे पहले आपको अपने नए WiFi router के लॉगिन पेज के अंदर लॉगिन करना होगा। अगर दोस्तों आप फर्स्ट टाइम अपने नए WiFi router के लॉगिन पेज को ओपन करते हैं तो इसके लिए सबसे पहले आपको पासवर्ड जनरेट करना होगा। खैर, मैं ऑलरेडी यहाँ पासवर्ड बना चुका हूँ। अब चलिए डायरेक्टली मैं यहाँ पर लॉगिन कर लेता हूँ। सो फाइनली गाइज, अब हम अपने नए WiFi router के लॉगिन पेज के अंदर लॉगिन हो चुके हैं। अब आपको नेक्स्ट स्टेप में क्या करना है, एडवांस की जो सेटिंग है आपको सिंपली इस पर Click करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप एडवांस की सेटिंग्स पर Click करते हैं, उसके बाद आपको यहाँ साइड में नेटवर्क का ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा। अब आपको नेटवर्क पर Click करना है। एंड जैसे दोस्तों आप नेटवर्क पर Click करते हैं तो नेटवर्क पर Click करने के बाद यहाँ आपको लैन का एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पर Click करना है।
एंड जैसे दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं तो क्लिक करने के बाद यहाँ आपको जो आईपी एड्रेस है इसको चेंज करना है। आप सिंपली यहाँ पर कोई भी नंबर चूज कर सकते हैं लास्ट का। चलिए फिलहाल मैं यहाँ वन की जगह टू कर देता हूँ। एंड जैसे ही दोस्तों आप आईपी एड्रेस को चेंज करते हैं तो उसके बाद यहाँ आपको सेव इसको कर देना है। चलिए फिलहाल मैं इसको सेव कर देता हूँ। एंड जैसे दोस्तों आप इस पर सेव पर क्लिक करते हैं तो सेव पर क्लिक करने के बाद तो दोस्तों आपका जो नया वाला wifi router है वो फिर से आपको उसे लॉगिन करना है। चलिए फिलहाल अभी हम थोड़ा सा वेट कर लेते हैं जब तक कि हमारी सेटिंग जो है ये सेव नहीं हो जाती। तो दोस्तों फाइनली हमारे सामने नया लॉगिन पेज आ चुका है। तो चलिए दोस्तों अब आपका जो लॉगिन पासवर्ड है उस पासवर्ड को एंटर करके आपको फिर से लॉगिन कर लेना है अपने नए वाले wifi router के अंदर। सो फाइनली गाइस हम पहला स्टेप सक्सेसफुली कंप्लीट कर चुके हैं। अब दोस्तों आपको नेक्स्ट स्टेप में फिर से आपको एडवांस सेटिंग के अंदर आना है और एडवांस सेटिंग के अंदर आने के बाद आपको फिर से नेटवर्क का जो ऑप्शन है इसको सेलेक्ट करना है। एंड उसके बाद दोस्तों आपको DHCP सर्वर जो ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा है सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप इस पर क्लिक करते हैं तो इस पर क्लिक करने के बाद जो आपका DHCP सर्वर है आपको सिंपली इसको डिसेबल कर देना है। चलिए फिलहाल मैं इसको यहाँ से डिसेबल कर देता हूँ और उसके बाद यहाँ आपको सेव का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप सेव पर क्लिक करते हैं तो आपकी जो सेटिंग है वो सेव हो जाएगी। एंड फाइनली दोस्तों हमारा जो सेकंड स्टेप है वो भी कंप्लीट हो चुका है। वेल दोस्तों अब आपको थर्ड स्टेप को फॉलो करना है जो कि इस वीडियो का लास्ट स्टेप होगा। तो दोस्तों थर्ड स्टेप के लिए आपको यहाँ सिस्टम टूल्स के अंदर आना है और सिस्टम टूल्स के अंदर आने के बाद यहाँ आपको सिस्टम पैरामीटर्स के नाम से एक ऑप्शन देखने को मिलेगा। सिंपली आपको इस पर क्लिक करना है अगर आप Tplink router यूज कर रहे हैं। वेल दोस्तों अगर आप Tplink router के अलावा किसी दूसरी कंपनी का राउटर चूज कर रहे हैं तो आपको सिंपली अपने राउटर की सेटिंग्स के अंदर WDS का जो ऑप्शन है इसको फाइंड करना है। खैर दोस्तों TpLink Archer A6 version three के अंदर आपको ये जो ऑप्शन है WDS का ये सिस्टम टूल्स के अंदर आने के बाद सिस्टम पैरामीटर्स के अंदर आपको देखने को मिल जाएगा। अब दोस्तों आपको सिंपली यहाँ से क्या करना है, अगर आप 5 गीगाहर्ट्ज़ पर अगर अपने राउटर को कनेक्ट करना चाहते हैं तो आप 5 गीगाहर्ट्ज़ का WDS bridge setting on करेंगे और अगर आप 2.4 पर अगर सेट करना चाहते हैं तो आप 2.4 वाली सेटिंग को सेट करेंगे। खैर चलिए दोस्तों फिलहाल अभी मैं यहाँ 5 गीगाहर्ट्ज़ का WDS सेटिंग जो है इसको इनेबल करने वाला हूँ। तो सिंपली आपको करना क्या है, इसको यहाँ से इनेबल करना है। एंड इनेबल करने के बाद दोस्तों यहाँ आपको एक सर्वे का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब आपको सिंपली करना क्या है, सर्वे का जो ऑप्शन है इस पर क्लिक करना है। तो जैसे ही दोस्तों आप सर्वे पर क्लिक करते हैं तो सर्वे पर क्लिक करने के बाद आपके आसपास जितने भी वाईफाई कनेक्शन होंगे वो सारे के सारे आपको शो हो जाएंगे। सिंपली आपको करना क्या है, अपने पुराने वाले wifi router का जो भी वाईफाई सिग्नल है आपको उसे सेलेक्ट करना है। जैसे कि मेरे केस में यहाँ Technical Saifie 5G मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में भी दिखाया था और ये मुझे शो हो चुका है। अब दोस्तों आपको सिंपली करना क्या है, जो चैनल है 36 इसको आपको ध्यान में रखना है, कभी-कभी ये चैनल हमसे आगे पूछ सकता है, तो सिंपली आपको इसे माइंड में रखना है और उसके बाद यहाँ आपको चूज का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, इस पर क्लिक करना है। एंड जैसे ही दोस्तों आप अपने पुराने wifi router के वाईफाई को कनेक्शन को चूज कर लेते हैं तो उसके बाद आपको सिंपली अपना जो पुराने राउटर का वाईफाई पासवर्ड है उसे यहाँ पर एंटर करना है। चलिए फिलहाल मैं यहाँ पासवर्ड को एंटर कर देता हूँ। एंड दोस्तों पासवर्ड एंटर करने के बाद सिंपली आपको जो सेव का ऑप्शन देखने को मिल रहा है इस पर क्लिक करना है।
सो फाइनली गाइस हमारी सेटिंग सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। वेल दोस्तों इतना करने के बाद जैसा कि अभी आप देखें, अगर आप बेसिक सेटिंग के अंदर आते हैं तो दोस्तों बेसिक सेटिंग के अंदर आपको यहाँ इंटरनेट जो है वो उसके ऊपर क्रॉस का साइन देखने को मिलेगा। और दोस्तों अभी आपको इस सेटिंग्स को देखने के बाद लगेगा कि आपके नए राउटर के अंदर जो इंटरनेट कनेक्शन है वो नहीं आया है, बट दोस्तों ऐसा नहीं है। तो दोस्तों अभी हम जो मेथड फॉलो कर रहे हैं उस मेथड के दौरान यहाँ पर जो इंटरनेट है वो आपको क्रॉस का ही सिंबल दिखाई देगा। यहाँ से आप इजिली पता नहीं कर सकते आपके नए wifi router के अंदर इंटरनेट कनेक्शन आया या नहीं आया। तो दोस्तों ये कंफर्म करने के लिए कि हमारे नए wifi router के अंदर इंटरनेट कनेक्शन आया या नहीं आया, हम इसको अपने पीसी से एक बार फिर से कनेक्ट करते हैं। वेल दोस्तों अभी मेरा जो कंप्यूटर है वो ऑलरेडी कनेक्ट है। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें मेरा जो पीसी कनेक्ट है वो TpLink 5G के नेटवर्क से कनेक्ट है, जो कि मेरा नया राउटर है। वेल दोस्तों अभी आप देखें यहाँ पर जो इंटरनेट कनेक्शन है वो आ चुका है। चलिए एक बार हम यहाँ पर इंटरनेट की स्पीड को भी चेक करके देख लेते हैं और कुछ प्ले करके भी देखते हैं कि इंटरनेट कनेक्शन आया या नहीं आया। तो जैसा कि दोस्तों अभी आप देखें हमारे नए wifi router के अंदर इंटरनेट कनेक्शन आ चुका है और दोस्तों जो मुझे स्पीड देखने को मिल रही है, स्पीड भी काफ़ी ठीक ठाक देखने को मिल रही है, जैसा कि अभी आप स्क्रीन पे देख भी सकते हैं। तो दोस्तों इन सभी स्टेप को फॉलो करने के बाद आप अपने पुराने wifi router की WiFi Range को एक्सटेंड काफ़ी ईजिली कर सकते हैं। अब दोस्तों आप अपने नए wifi router को कहीं भी सेटअप कर सकते हैं जहां भी आपके घर में वाईफाई की रेंज कम आपको देखने को मिलती है। तो दोस्तों ये स्टेप काफी ज्यादा आसान थे। तो खैर दोस्तों फिलहाल इस वीडियो के अंदर सिर्फ इतना ही था। और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और साथ ही साथ चैनल को SUBSCRIBE करना बिल्कुल ना भूलें। तो चलिए फिलहाल इस वीडियो को फिनिश करते हैं और मिलते हैं ठीक इसी तरह की एक और न्यू वीडियो के साथ।